कथा में वह एक दूसरे तरह का प्रयोग प्रस्तुत करता है। किसी रचनाकार के लिए काव्य भाषा से बचने के अनेक कारण हो सकते हैं। एक कारण यह भी हो सकता है कि उसे काव्य भाषा लिखनी ही न आती हो। शमशेर से यह उम्मीद नहीं की जा सकती। जहां वे ऐसी भाषा लिखना चाहते हैं वहां वे बड़े समर्थ दिखते हैं। नमूना देखिए, गंभीर तो जैसे कोई शपथ ले रहा हो, उद्दाम और मस्त तो जैसे झमाझम बारिश हो रही हो, सरल और सरस तो जैसे हवाएं मल्हार गा रही हो। इसी के बरक्स एक और उदाहरण, जहां इस गद्यांश में 1920 के बाद उभरे हिंदू मुस्लिम वैमनस्य पर राजनीतिक टिप्पणी है, उस अपराजेयता की बंधी मुट्ठी को साम्राज्यवाद की विशाल कुटिल नीति ने किस तरह मसल मसल कर धीरे धीरे ढीला किया है, तब से आज तक का इतिहास यही है। उसको आज कुछ नेताओं की जख्मी उंगलियों की दुखती नसें और जोड़ बंद ही जानते हैं। कलाई से पंजा अलग हो गया है और उंगलियां आपस में नहीं मिलती। दरअसल शमशेर का काव्य भाषा का प्रयोग करते ही वही हैं जहां अपनी बात को सामान्य भाषा में बहुत प्रभावशाली ढंग से रख पाना संभव न हो। शमशेर को इस काव्य भाषा की जद में कोई परानुमान मनः स्थिति नहीं होती, इसलिए यह कविता के अति या उत्कट यथार्थवादी तत्कालिकता से भिन्न पड़ती है। कविता जहां अमूर्तन की ओर जाती है, गद्य मूर्तन की ओर बढ़ता है। संभवतः समीक्षा और कहानी का धर्म ही है अमूर्त को मूर्त करना। ये अग्राह्य को ग्राह्य बनाते हैं, जबकि कविता ग्राह्य को विस्तार देने, गहराई देने, सार्वभौम अनुभूति में रूपांतरित करने के दौरान इसे उसे इतना सूक्ष्म, इतना बारीक बना देती है जो पाठक को पूर्णतः कंसीव न हो। गद्य में ऐसे स्थल नहीं मिलेंगे। काव्य भाषा लिखने की ऐसी क्षमता होने के बावजूद वे काव्य भाषा का इस्तेमाल नहीं करते, तो इसके भी जबरदस्त कारण है। बहुत से कवि गद्य की ओर मन फेर के लिए उन्मुख होते हैं। जब कविता लिखना उन्हें उबाऊ लगने लगता है, परिणाम स्वरूप उनका गद्य हल्का फुल्का बनकर रह जाता है। शमशेर अपने गद्य में अपनी बात एक अन्य धरातल पर कहते हैं, कहने के लिए उन्मुख होते हैं, इसलिए इसमें कविताएं क्या कवि कर्म का ही अनुपूरक है, किंतु उस तरह का अनुपूरक नहीं जिस तरह का अज्ञेय या मुक्तिबोध का है। अपनी आलोचना में अज्ञेय एक खास किस्म की कविता के पक्ष में उसकी रचाव व स्थापना की अगुवाई के लिए उठ खड़े होते हैं। शमशेर ऐसा नहीं करते।
बस वे उभर रहे एक सौंदर्य बोध और काव्य धारा के दरारों को अनेला करते हैं। यथार्थ बोध पर तरजीह देकर वे युगारंभ कर युगारंभक लगते हैं, इस अर्थ में नहीं कि उन्होंने आलोचना के किसी स्कूल के नींव का पत्थर रखा, इस अर्थ में कि समकालीन रचना खासकर कविता की जिन विशेषताओं पर लोगों की निगाहें नहीं जा रही थी उन पर लोगों का ध्यान आकर्षित कराया। उनके द्वारा तार सप्तक की समीक्षा ऐसा ही काम है। और जो निगाहों में तो थी किंतु मुकम्मल बहस का मुद्दा नहीं बन पा रही थी, उसे केंद्र में खींचा, जैसे इकबाल व उर्दू कवयित्रियों पर लिखा गया उनका लेख को आप देख सकते हैं। अज्ञेय कथा के क्षेत्र में भी अपना मुकम्मल व्यक्तित्व बनाते हैं, किंतु शमशेर कथा बतौर प्रयोग लिखते हैं और वह उनकी चित्रकला के अनुरूप लगता है। दरअसल अगर गहराई के साथ अध्ययन किया जाए तो इनके चित्र उनकी कविता के अनुरूप लगते हैं और कहानी, स्केच, डायरी वगैरह चित्र के संवाहक अनुपूरक लगते हैं। यह एक अच्छे शोध का विषय होगा कि जहां तीन तीन विधाओं में अज्ञेय के तीन अलग अलग व्यक्तित्व उभरते हैं, शमशेर तीनों विधाओं में एक ही व्यक्तित्व बहुआयामी बन कलाकार का विकास है या भग्न व्यक्तित्व का नमूना। और तब शमशेर का व्यक्तित्व क्या पूर्णता की ओर उन्मुखन है या व्यक्तित्व का संकुचन। शमशेर की कथा प्रयोग से आगे नहीं बढ़ती, शमशेर की कथा प्रयोग से आगे नहीं बढ़ती। अपनी कहानियों के बारे में शमशेर की धारणा है कि वे कविता के भाव से वहाँ उत्पन्न हो सकती है जहाँ वह भाव किसी समस्या की उलझन हो और उसका दर्द सुलगता हुआ सा चित्रपट बनना चाह रहा हो। ऐसी कहानी कविता से न केवल मूर्तन यानी बनावट व बुनावट की भूमि पर भिन्न होगी, अपने प्रणोद में भी भिन्न होगी। फिर जो कहानी कविता से भिन्न थीम पर लिखी जाएगी वह कला अभिव्यक्ति के दूसरे आयाम सृजित करेगी। हम पाते हैं कि अपनी कहानियों और स्केचों की मानसिकता में शमशेर अपनी कविता की मानसिकता से भिन्न है। इनकी मानसिकता छायावादी युग का उत्तरार्ध है, जिसमें युग के अंत का एक व्यक्तित्व बोल रहा है। कविता में यह बोल जहां दिनकर, बच्चन और संभवतः शिवमंगल सिंह सुमन का था, कहानी में वह बोल शमशेर का है। किंतु गौर करने की बात यह है कि कहानी का यह युगांत बोध वही नहीं है जो उस कविता का युगांत बोध है।
दरअसल इस बोध को युगांतक कहने की आवश्यकता ही इसलिए पड़ती है कि स्वयं शमशेर की निगाह में उनकी कहानियाँ कविता के उनके अति यथार्थवादी प्रगतिशील बोध से भिन्न है। यह बात तब और प्रमाणिक होकर उभरती है जब हम उनकी प्लाट का मोर्चा जैसी कहानियों को अज्ञेय की कहानी मेजर चौधरी की वापसी जैसी कहानियों के बरक्स रखकर देखते हैं, जो आरंभिक दौर की प्रगतिशील कहानी का बढ़िया नमूना है। फिर भी क्या कोई रचनाकार अपने रचनात्मक व्यक्तित्व को माध्यमों में इतना बांट कर रख सकता है कि उनमें वह एकदम भिन्न दिखने लगे? मेरी राय में तो यह सिर्फ उसके जटिल व्यक्तित्व का परिचायक होता है, क्योंकि सत्व अंततः सब में एक सा ही होता है। यह सिर्फ आलोचकों की निजी कृपा है कि शमशेर कविता में जनोन्मुखी प्रगतिशील से लेकर कवियों के कवि तक बन जाते हैं, ठीक उसी वक्त जिस वक्त उनकी कहानी पर लोगों का ध्यान नहीं जाता। सही बात यह है कि उनकी कहानी और कविता दोनों में सुरियालिस्ट तत्व एक जैसे मौजूद हैं। चूँकि शमशेर के पास कहने के लिए सिर्फ वजनदार बातें ही हैं, इसलिए उन्हों उन्हें बनावटी भाषा की ओर बहकना नहीं पड़ता। काव्य भाषा का प्रयोग भावुकता के चलते भी होता है। शमशेर भावुकता से बचते हैं, यहाँ तक कि कविता में भी। इसीलिए उनकी कविताओं में जो सबसे महत्वपूर्ण है वह उसकी उनकी गत्यात्मकता है, गद्यात्मकता है। उनकी कथा में काव्य भाषा नहीं के बराबर है। उनका गद्य वहाँ उदात्त है जहाँ प्रकृति का वर्णन हो और उसमें भी कोई काव्य बिंदु उपस्थित हो। एक नमूना देखिए। बहुत बीहड़ वन था, भयानक भी, यद्यपि हमें वह अद्भुत ही अधिक लगता था, भयानक कम। उसमें एक सिमत तो कोई आवाज़ नहीं गूंजती थी, सब शांत था, मानो महानिद्रा ने जड़ चेतन सबको हमेशा के लिए सुला दिया हो। वहाँ छाया में भी कंपन या ज्योति का प्रसार या प्रसार नहीं था। वहाँ एक गहराई थी जो अंधकार का रूप लिए मौन प्रत्यक्ष थी। आकाश मंडल की सांस ही उस वन के इस दक्षिण दिशा में आकर ठहर गई थी। शमशेर का गद्य वहाँ भी उदात्त होता है जहाँ व्यक्ति को अपनी बात व्यक्ति के रूप में आध्यात्मिक धरातल पर नहीं तो कम से कम अस्तित्व के धरातल पर कहनी हो। यहाँ भी एक नमूना देख लीजिए।
वह एकाग्रमन और शांत चित्त था। नगर का कोलाहल अभी मध्यम नहीं हुआ था। लोग अभी आकुल जान पड़ते थे। वह कह उस, वह कह उठा, तुम इन नक्षत्र राशियों को मिलाकर तो कोई कहानी नहीं बना सकते। माना ये साफ स्पष्ट है और अपनी सरलता में बहुत ऊंची है, पर कोई कहानी तुम इन तारों की आत्मा से नहीं बना सकते। मैं देखता हूँ अब इस निर्मल आकाश गंगा में, शहर के बीच रात्रि के निर्जन से प्रहर में, निरर्थक कोलाहल से घिरे हुए प्रत्येक मनुष्य के अकेलेपन में, इसमें और इस लड़ाई में जो कोई संबंध हो न हो, इनमें कहानी का कोई तार नहीं है। प्लाट का मोर्चा शीर्षक इस कहानी में भी छायावाद से निकल भागने की कोशिश है, किंतु यह दौड़ सामाजिक सरपट दौड़ में रूपांतरित न होकर एक नए विश्व की तलाश में परिवर्तित होती है, जो जाना जाना तो लगता है किंतु बहुत परिचित नहीं। इसमें मानव बाह्य का विमर्श नहीं, स्वयं मानव की अपनी तलाश रहती है। शमशेर का अच्छा गद्य बड़े से बड़े आलोचकों की गंभीरता से हाथ मिलाता है। यही अनोखा आलोचनात्मक अच्छा गद्य केदारनाथ अग्रवाल, त्रिलोचन मुक्तिबोध, नागार्जुन और नरेंद्र शर्मा की कविता की समीक्षा में भी है। शमशेर के अच्छे गद्य की विशेषता है ठोस जमीन और स्वदेशी गहराई। अच्छे गद्य के घनत्व और प्रसार में अंतर है, इसे शमशेर खूब जानते हैं। प्रसार में वह खुद को खोलते हैं, संस्मरण सुनाकर अपनी मान्यता को पुष्ट करते हैं। शैली और निराला के इतिहास में झांक कर वह अपने प्रिय कवि की श्रेष्ठता का स्रोत पाठकों के सामने रखते हैं। घनत्व में आप डॉक्टर रामविलास शर्मा का फ्रांस की क्रांति से जुड़ा शैली किट्स और 1857 का प्रसंग पढ़ लें। डॉक्टर रामविलास शर्मा कविता के समाजशास्त्र की पद्धति के इतिहासकार हैं। वह भारत की मुक्ति गाथा से फ्रांस की क्रांति का नाता जोड़ते हैं। शमशेर व्यवहारिक समीक्षक हैं, मूलतः कवि हैं, सर्जन पक्ष के धनी हैं। काल और सृजन की प्रक्रिया में वे लिखते हैं, एलिस इन वंडरलैंड में हैंटर को क्यों सजा मिली थी, यह बड़ा दिलचस्प सवाल है मेरे लिए। ताल से बेताल होना इतना बड़ा पाप था कि उसके बाद से हैटर के लिए समय ही रुक गया। दिमाग में, दिमाग के आधे में ही छुट्टी हो गई। कैसे एक कवि अपनी रचना प्रक्रिया को पकड़ता है या अनुबिंबित करता है। काल और सृजन की इसी व्यवहारिक समीक्षा में शमशेर इसे देखते परखते हैं। शमशेर पत्र लिखें, डायरी लिखें, कविता लिखें या आलोचना लिखें, वह उसे यूलासिकल पीस बनाते हैं। यह कला साधना बड़ी लंबी अनुभूति पर चित्त को एकाग्र करने के बाद उनमें आई है। आप ध्यान दीजिए वहाँ जहाँ वे कहते हैं अज्ञेय सुरुचि के कवि हैं, यह कविता में कहने के बाद शमशेर पाठक के सामने कम खुलते हैं। पर जब वे डायरी में कवि अट्टिला जोजेफ पर एक पैरा लिखते हैं तो वह अपनी सीमा और हिंदी के प्रगतिशीलों की सीमा पर एक कड़ा फैसला भी करते हैं। यह कड़ा फैसला करते समय वह अच्छे गद्य यानी आर्ट का तंदुरुस्त नमूना भी आपके सामने रखते चलते हैं। डायरी में देखें, न्यू हंगरी में कवि अट्टालिका अट्टिला जोजेफ पर एक छोटा सा मगर काम सभी की सभी जानकारी देने वाला लेख और उसकी एक कविता डैन्यूब के किनारे का अनुवाद छपा है। गोआर्गी बेलूनी का लिखा हुआ है। हंगरी में आलोचना की सैद्धांतिक दृष्टि कला का बहुत विकसित मालूम होती है। जिस बात को पेश करते हैं उसमें साहित्यिक सुरुचि श्रेष्ठ स्तर तक मिलती है। नेशनल स्पिरिट भी बराबर झलकती है, इसमें शक नहीं। मगर जो भी साहित्यिक नक्शा पेश किया जाता है पूरा बैकग्राउंड साफ साफ समझ में आ जाता है, बातें दलील के साथ रखी जाती है। भाषाओं के अगम समुद्रों का अवगाहन करने पर रचनाकार की कोशिश सर्वत्र प्रकट होती है। शमशेर इसी बात की पहचान करते हुए भाषा और साहित्य पर एक नए दृष्टिकोण की मांग की थी। शमशेर ने लिखा है, हमारे यहाँ प्रेमचंद के बाद मुझे भी यही लगता है, उस अनुभूति को, उस विशिष्ट समझ और गहरा गहरी पकड़ को बहुत उर्वर धरती तो नहीं मिल सकी। कम से कम हिंदी के बारे में मेरा यह स्पष्ट मत है, हम अब भी अपनी दुनिया में तीनों लोक से न्यारे हैं और उसी में खुश हैं। यहाँ हम का अर्थ है ऊंचे विभागीय पद की आर्थिक सुविधाओं के कोल्ड स्नाबरी से आविष्ट मध्यम वर्ग के अंग्रेजी परस्त बुद्धिजीवी। यह लोग जन कवि रामकेर से भी अलग थलग हैं और श्रेष्ठ कवि गालिब, निराला और मुक्तिबोध की वेदना और तड़प से भी दूर हैं। शमशेर आधुनिकता की खोखली गतिशीलता वह यूरोप में हो या भारत में पसंद नहीं करते। भाषा और साहित्य उनके लिए नई चुनौती है। वह सांस्कृतिक भटकाव का स्वार्थपरक संकुचित सुख नहीं, वह सिर्फ अमेरिकी, इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी की नकल में एक झूठी आधुनिकता का प्रसार नहीं करते। वह आधुनिकता के नाम पर हमें पड़ोसी देशों से गहरे तौर पर जुड़ने की सीख देते हैं। लिखा है, आज आवश्यकता है हमारे यहाँ भारत की हर भाषा में दस दस पाँच पाँच ऐसे नौजवान साहित्यकारों की जो चीनी, तिब्बती, बर्मी, नेपाली, पश्तो, फारसी और सिंहली भाषाओं में से एक एक को अच्छी तरह पढ़ लिख और बोल सकें, जो हमारी सीमा पार के नए वैचारिक संदर्भ और साहित्य को सांस्कृतिक रूढ़ियों और गतिविधियों को सीधे मूल से पकड़कर हमारी राष्ट्रीय आवश्यकताओं के संदर्भ में पाठकों के सामने रख सकें। मात्र जीविका के लिए कुछ भी दैनिक समाचारों की तरह झटपट अनुवाद कर सकने वाले नहीं, मात्र प्राचीन ग्रंथों के भाष्यों का उल्था करने वाले नहीं, बल्कि जागरूक हृदय और मस्तिष्क रखने वाले आधुनिक साहित्यिक जो पुराने और नए साहित्य में आज की समस्याओं का रूप देखने की क्षमता रखते हों, जो भाषा साहित्य की समस्याओं में उनके बोलने वाले की सांस्कृतिक आवश्यकताओं का और किस तरह से उनको पूरा किया जा सकता है, इसका सही अंदाज़ा रखते हों। शमशेर का गद्य और पद्य की भिन्न भाव दशाओं और मुद्राओं में खुलेपन से बातचीत करते हैं। उनका गद्य पढ़ना आज भी पाठकों के लिए एक उपयोगी और संगीत सी स्वाभाविक कला है। यह मीर गालिब के साथ स्पेनिश कवि पाब्लो नेरुदा और त्रिलोचन से अपने बेसंभाल और उनके एकदम तटस्थ तर्क का सूत काटते हुए मन ही मन बोलना बतियाना ही है। कहीं शमशेर का पूरा जीवन कलात्मक प्रयोगशाला में संघर्ष और चुनौती भरा खुला इतिहास है, जहां उर्दू हिंदी एक नए सांस्कृतिक भाषाई मुहावरे का व्यावहारिक रास्ता खोलती है। काल से होड़ लेते शमशेर का कवि और गद्य लेखक कई बार आपको सावधान करता है। यह सावधानी भावी भारत की कहानी कभी बनेगी। शमशेर ने डायरी में लिखा था, मैं हिंदी नावल का इतिहास लिखूंगा जिसमें हिंदी उर्दू का भेद कतई न होगा, कतई न होगा। उपन्यास की दुनिया की धारा सरशार वगैरह से शुरू होता है। यह इतिहास अभी लिखा जाना है। नमस्कार।